सो हे गाइस, स्वागत है आपका मेरे चैनल में। I hope कि आप सब बहुत बढ़िया होंगे, मज़े में होंगे, मस्त होंगे। तो झूठी ने आखिरकार जो है सच बोल ही दिया और इस वीडियो को आप पूरा सुनिएगा, उसके बाद ही मुझे कमेंट करिएगा। भाई झूठी की जो है ना अभी अभी एक वीडियो आई है जहाँ पे उसने, वैसे तो देखो कल ना एक कम्युनिटी डाली थी उसने, जहाँ उसने लिखा था कि क्यू एन ए वाला है ना, वैसे तो Q N A V N A नहीं लेके आती, लेकिन ये चीज़ें जो है बाकी व्लॉगर्स का ये सब कुछ कॉपी करती रहती है। जब इसके पास कंटेंट बनाने को कुछ नहीं होता तो दूसरों के कंटेंट देखती है कि ये व्लॉगर क्या कर रहा है अपनी लाइफ में, मैं भी ऐसा करती हूँ, मैं भी प्लॉट खरीदती हूँ, अच्छा क्यू एन ए भी करते हैं तो चलिए ना क्यू एन ए ले आती हूँ एक वीडियो में। तो कुछ वैसा ही इसने आज की वीडियो सेकंड वीडियो में बात करी और जहाँ पे सबसे जो है ना मोस्ट हाई डिमांडिंग जो एक क्वेश्चन था वो यही कि भाई मम्मी के ऊपर हाथ क्यों उठाया। इसने जो है वो चीज़ एक्सेप्ट करी, लेकिन उसके बदले में इसने क्या कहा, देखिए कोई भी इंसान जो है ना इसकी बात पे विश्वास कभी नहीं करता, नहीं पता ये सच बोल रही है झूठ बोल रही है, क्योंकि वो ये चीज़ की जो पोल पट्टी है ना ये भी इसके भाई ने खोली थी उस दिन सोशल मीडिया पे जब वो लाइव आया था। तो उसके बाद ही बहुत सारे जो है ना लोगों ने इसके ऊपर सवाल उठाए, इसको बहुत सारी हेट भी मिली है, इसके व्यूज़ भी डाउन हुए हैं। तो इसने यही सोचा कि क्यों ना इस वाले टॉपिक पे वीडियो बनाई जाए, क्योंकि लोग तो देखिए जानने के लिए उतावले हो रहे हैं कि क्यों इसने अपनी मम्मी के ऊपर हाथ उठाया था और क्यों उस बेचारे को लहूलुहान कर दिया था। जो महारानी ने बताया ना वो यही बताया है कि देखिए उस दिन मेरे बच्चे का जो है हाथ जल गया था, दूध था गरम गरम, और केयरलेस तो है ही, आप लोगों को पता है कितनी ज़्यादा केयरलेस है, दूध वूध रखा होगा, बच्चे का हाथ जल गया तो इसकी माँ इसको डांटने लगी, क्योंकि क्योंकि देखिए किसी भी चीज़ में ना ये परफेक्ट नहीं है और एक माँ को गुस्सा आएगा ना। तो शादी से पहले इसने कभी कोई काम किया ना सीखा, ठीक है, और ना ही शादी के बाद ये कभी सक्सेस हुई इस चीज़ में कि घर के काम वाम में जो एक कहते हैं ना बहू के अंदर गुण होने चाहिए, वो वैसा कोई गुण नहीं था। तो इसीलिए इसकी मम्मी को इसके ऊपर गुस्सा आया और इसकी मम्मी इसको डांटने लगी। इसका कहना ये है कि मेरी मम्मी डांटते डांटते मेरे हस्बैंड के बारे में उल्टा सीधा बोलने लगी, जो कि ये हमेशा अपनी माँ को बदनाम करती है। लेकिन जब इसका भाई आके इसकी पोल पट्टी पाड़ता है ना, तब जाके पता लगता है सच में दुनिया को कि बात असली में है क्या। तो इसने कहा मेरी जो है हस्बैंड को उल्टा सीधा बोलने लगी, मुझे बहुत ज़्यादा गुस्सा आया, मैं मना करने लगी, मैंने माँ को ऐसे धक्का दे दिया। एक बात बताओ, धक्का देना और नोचना दोनों में बहुत ज़मीन आसमान का फ़र्क होता है, ठीक है। धक्का देने से अगर कोई इंसान किसी को धक्का देगा तो उसके हाथ पे खून वून नहीं आ जाएंगे ना, क्योंकि इसने अपनी माँ को नोचा होगा तभी इसकी माँ जो है लहूलुहान हुई, जो कि इसके भाई ने बताया। अब आज की स्टोरी में भी इसने फिर सरासर झूठ बोला है, इसके पीछे भी कुछ और ही कारण होगा, जो कि कभी अगर इसका भाई फूटेगा तो ही वो सोशल मीडिया पे बताएगा, अदरवाइज तो ये भी जो इसके बहुत सारे राज ऐसे हैं जो कि किसी को आज तक पता ही। इसने जो है अपने वीडियो में एक झूठ और बोला एसी को लेके, क्योंकि बहुत सारे लोग जो है इसको यही कमेंट कर रहे हैं कि तुमने अपनी मम्मी को यहाँ से इसलिए भगाया है क्योंकि तुम्हें एसी में सोना था।
तो उसके ऊपर इसका जो है जवाब कुछ ऐसा रहता है। एक तो पहली बात तो जो इंसान अटक अटक के बोलता है ना, वो साफ पता लगता है कि वो झूठ बोल रहा है। कहती है मैं इस घर में क्यों रहती हूँ, मैं इस घर में क्यों रहती हूँ। अरे भाई तू एसी के लिए रहती है और किस लिए रहती है? कह रही है कि आप लोग ये गलत बोल रहे हो कि मैंने एसी के लिए मम्मी को भगाया है, और देखिए मेरे घर तो दो दो बेड हैं, है ना, अगर मुझे एसी के एसी में रहना होता तो एक बेड पे मम्मी सो जाती, एक बेड पे मैं सो जाती। तो इससे कोई जाके ये क्रॉस क्वेश्चन करे कि तू पहले क्यों नहीं सोई फिर तेरी मम्मी जब रहती थी यहाँ पे, क्यों तू अपनी मम्मी से अलग रहना चाहती थी, अपनी मम्मी के साथ क्यों नहीं रहना चाहती थी? इसका जो है शुरू से कहना है कि मैं मम्मी के साथ नहीं रह सकती, मैं दूसरे घर में रहूंगी। और अगर इसको एसी की ज़रूरत नहीं है तो अपने घर को यहाँ सफाई करके ताला लगा के उस घर में क्यों नहीं रहती, वहाँ सोए वहाँ उठे बैठे, इसी घर में फिर ये क्यों रहती है? तो इतना ज़्यादा झूठ बोलती है जिसकी कोई लिमिट नहीं है। इसकी कल की वीडियो उठा के देख लो, कल से फिर इसने माँ माँ की रट लगानी शुरू कर दी है ना कि माँ आजा माँ आजा। हाँ भाई माँ को बुलाए भी क्यों ना, क्योंकि इतने दिन के कपड़े मैले पड़े हैं, बर्तन मैले पड़े हैं, इवन घर में खाना तक नहीं बन रहा, तो माँ तो याद आएगी इसे, तभी तो ये माँ को बुला रही है। और सब लोगों का यही कहना है, इसका कमेंट सेक्शन अगर आप देखेंगे तो वहाँ पे लोग यही कह रहे हैं। और इवन एक बात बताइए, जब ये बोलती है कि मेरी माँ यहाँ रह के बीमार हो जाती है, ये है वो है, तो क्यों बुला रही है भाई तू अपनी माँ को वापस? वहीं रहने देना तेरे भाई के पास, तेरा भाई अगर अच्छे से रख सकता है तो उसके पास रहने दे। इतनी बड़ी बड़ी बातें हाँकना कोई इससे सीखे, जो इसने कल हाँकी अपनी वीडियो में, ये घर तो मेरी माँ का ही है, मैंने तो पहले ही बोल दिया था, और घर भी मैंने मेरी माँ के लिए लिया था। मतलब ये अपने आप को ऐसा प्रेजेंट कर रही है कि ये कितनी बेचारी है और कितना इसका प्यार है इसकी माँ से। ओ my God. इसका जो है पहले की वीडियो में ये भी बोलना कि भाई कोई आज के टाइम में किसी का नहीं होता है, पैसा है तो ही सब आपको पूछते हैं, और आज के टाइम में मैं और मेरा बच्चा ही सब कुछ है, मुझे किसी से कोई मतलब नहीं है। तो ये अब मतलब इसको ऐसा क्या मतलब है माँ से, सोचने वाली बात है ना, क्योंकि ये अपने मुंह से ऐसी ऐसी बातें बोलती है और उसके बाद ये फिर अचानक पलट जाती है, भाइयों से माफ़ी मांग रही है। मुझे तो कहीं ना कहीं ये डर है कि कहीं इसका भाई ने इसको धमकी दी हो कि किस तरीके से तूने सोशल मीडिया पे माँ बाप की इतनी बदनामी करी है, अगर तू माँ बाप से माफ़ी नहीं मांगेगी तो मैं जितने भी तेरी बातें हैं सब यहाँ पे खोल दूंगा। तो मुझे यही लग रहा है कि शायद इसने डर के जो है ये सब चीज़ें करी है, माफ़ीनामा जो है इसने कबूल किया है यहाँ पे और बोला है कि हाँ मुझे माफ़ कर दो मम्मी पापा, मैंने सोशल मीडिया पे गलती कर दी, भाइयों से भी माफ़ी मांग रही है। वरना आप लोगों को पता है ये कभी भी झुकने वाली नहीं है, क्योंकि इसको इसकी ईगो और इसका एटीट्यूड बहुत ऊंचे लेवल का है। मुझे किसी ने आज बताया, एक नई चीज़ और सुनने में आई है कि जुबिन जी ने जो है ना इसको ब्लॉक कर दिया है चैनल से, और आज सुबह ही मुझे पता लगा, क्योंकि मैंने तो देखो नहीं देखा जाके, और यही बताया कि वहाँ पे जो है इतने सारे इसके कमेंट्स थे, इसने रील वहाँ पे शेयर की थी, तो हो सकता है जो भी वो चैनल हैंडल करता है या जो ओनर है उन सब ने वो चीज़ें दिखी होंगी, हाईलाइट हुई होंगी किस तरीके से इसने क्या गंदा मिसबिहेव किया है और किस तरीके से अपने चैनल पे जुबिन का नाम ले ले के रट लगा लगा के ना व्यूज़ लिए हैं। तो इसलिए जो है इसको चैनल से ब्लॉक कर दिया गया है। लेकिन इस बात की कंफर्मेशन मैं बिल्कुल नहीं देती अभी कि हाँ उसे सच में ब्लॉक किया है या फिर इसने खुद ही वो अपने जो कमेंट्स ये करके आई थी बेहुदा वो डिलीट किए हैं। कि सेकंड वीडियो में भी वही चीज़ थी कि देखिए मैं खाना लेके आई हूँ, ये खाना मेरा पूरा दिन चल जाता है, लेकिन मैं ना बच्चे को ये खाना नहीं खिलाती। आप लोग मुझे बार बार जो है मैं कमेंट करते रहते हो कि मैं बच्चे को यही खाना खिलाती हूँ, बाहर का खिलाती हूँ, तो मैं बच्चे के लिए नहीं खिलाती, बच्चे को तो मैं घर का ही खाना खिलाती हूँ। लेकिन घर पे बनाते हुए किसी ने देखा इसे, ये फिर अपने मुंह से इतनी बड़ी झूठ बोल रही है और बोलती है कि मैं चावल बना के रख देती हूँ, पड़ोसियों से सब्जी मांग लाती हूँ एक कटोरी। बताओ, इतनी बड़ी यूट्यूबर महीने का साठ सत्तर हज़ार रुपये जो औरत कमाती है, फिर भी उसको एक कटोरी सब्जी जो है पड़ोसियों से मांग के अपने बच्चे को खिलानी पड़ रही है। और फिर इसके इतने बड़े बड़े बोल होते हैं कि मैं किसके लिए कर रही हूँ, मैं बच्चे के लिए ही तो कर रही हूँ, मैं अपने टिहान के लिए तो चाहती हूँ कि मैं प्लॉट बना लूँ, मैं बच्चे के लिए घर बना लूँ। अरे उस बच्चे को तो खाना तो अपने हाथ से खिला नहीं सकती, ठीक है, प्लॉट का वो क्या चाटेगा तेरा। ऊपर से इसका एक बहाना ये रहता है कि मेरे हाथ से तो खाता ही नहीं है, है ना, मम्मी के हाथ से खा लेता है या फिर पड़ोसियों के घर जाके खा लेता है। अभी भी देखो मैं उसको वहाँ छोड़ के आई हूँ, दूध भी वहीं पे पिया है और वहाँ पे देखो रोटी खा लेगा। एक तरफ ये अपने मुंह से बोलती है कि चावल उबाल के रख देती हूँ, सुबह ही चावल मैं उसको खिलाती रहती हूँ। दूसरी तरफ ये बोलती है कि नहीं नहीं चावल नहीं, वो रोटी भी खाते हैं, उनके घर तो देखो वो रोटी भी खा रहा है, वो कितने दिन से आराम से रोटी खा रहा है, मम्मी को भी बताया है। मतलब इसके माँ बाप को भी एक बात है कि शर्म नहीं आती इस चीज़ में, इसको एक बार भी डांटते नहीं है कि बच्चे को क्यों तू पड़ोसियों के घर भेजती है, तेरे पास क्या कमी है, तू क्यों अपने हाथ से अपने बच्चे को खाना बना के नहीं खिलाती। और ये बात सच भी हो सकती है कि इसका बच्चा जो है इसके हाथ से खाना नहीं खाता होगा। क्यों? क्योंकि इसने स्टार्टिंग से ही केयर नहीं करी, इसने वो प्यार, वो ममता जो एक माँ की ममता होती है ना, वो चीज़ इसने नहीं दिखाई। इसकी माँ ने ही इसका बच्चा पाला है और ये सच है। ये बच्चे को भी कोई वो लगाव नहीं रहता है ना, अगर स्टार्टिंग से अगर माँ बाप जो है अटैच ना हो अपने बच्चे से। अब कितनी सारी माएँ हैं अपने बच्चों को, छोटे बच्चे होते हैं, अपने हाथ से खाना खिलाती है ना, तो बच्चे का भी अटैचमेंट होता है, तो बच्चे का भी इस तरीके से शायद इससे अटैचमेंट इतना नहीं है। इसका जो है कंटेंट जो है अभी तो वैसे देखिए बेचारी पजल है इतनी कि मैं क्या ही कंटेंट बनाऊँ। कभी शादी की बात करती है, रिश्ता आ गया तो मुझे ना अपने ससुराल वालों को भी बुलाना पड़ेगा, सोच रही हूँ बुलाऊँ या नहीं, आप लोग बताएं। कभी तो बोलती है कि मेरा रिश्ता ही ख़त्म हो गया उनसे, मेरा तो कोई लेना देना ही नहीं है इनसे, है ना। तो फिर भाई ससुराल वालों को क्यों बुलाना है ना। मतलब इतनी बड़ी बड़ी पता नहीं ये कंटेंट कहाँ से ढूंढ के लाती है, इतना झूठ ये कहाँ से ढूंढ के लाती है कि लोगों को जो है झूठ बोल बोल के इसको जो है पैसा कमाना है। कि अगर जुबिन की टीम ने या पीआर टीम ने अगर इसे ब्लॉक किया है तो बहुत अच्छा किया, क्योंकि इसको एक सेकंड नहीं लगता किसी को भी बदनाम करने में, ठीक है। इसने पहले संदीप महेश्वरी सर को बदनाम किया था, उसके बाद अब जुबिन की बारी आ गई थी। अब इसने वीडियो तो नहीं बनाई, हाँ एक शॉर्ट ज़रूर बनाया था इसने जुबिन जी के ऊपर। तो भाई कोई भी इंसान जो होगा ना नॉर्मल, जिसका कोई लेना ही देना नहीं है, तो वो बर्दाश्त नहीं करेगा कि उसके ऊपर कोई चार उंगलियां उठ रही हैं, वो भी बेफालतू में, ना लेना ना देना, कुछ भी ऐसे ही मतलब ज़बरदस्ती किसी के भी चेप हो जाना, अपनी कम्युनिटी में मेरी वीडियो शेयर कर दो, मैंने आपके लिए क्या नहीं किया। भाई किसी ने बोला थोड़ी तुम्हें करने के लिए, अपनी मर्जी से तुम कर रही हो। गाइस आप लोगों का क्या कहना है इस वीडियो के बारे में कमेंट करके ज़रूर बताएं। और झूठी की वीडियो के साथ साथ मेरी बाकी सभी वीडियो को भी प्यार दें, जितना प्यार झूठी की वीडियो को देते हैं उतना ही रोस्ट जो है दूसरी वीडियोस में भी आपको मिलेगा, तो सभी वीडियोस को जो है वॉच किया कीजिए। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें एंड बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें। सो बाय बाय, मैं मिलती हूँ आपसे एक न्यू वीडियो में, तब तक के लिए बाय।